हम अमबेटकर नगर आलापुरतासील के अंतरगत पहुंच चुके हैं ग्रामसभा मकरही में हम यह दिखा रहे हैं कि नदी का जो बाणा का पानी जो बढ़ा हुआ यानि जलस्तर इतना ज्यादा बढ़ गया बाण इतनी ज्यादा तेजी से बढ़ रही है कि यह मकान का मकान गिर रहा है यहाँ आज से पहले यहाँ परिवार रहता था यह धीरे-धीरे जो मकान जो है धए रहा है यह आपको हम दिखा रहे हैं और यहां अभी तक कोई सरकारी करमचारी यह अधिकारी यहाँ कि ग्राम पर्धान भी यह खबर लेने नहीं आए कि उनके ग्राम्सभा म में हो क्या रहा है यह देखिए मकान किसका है रामगन कि आपका मकान है आपके पर्धान यहां है को करमचारी सरकारी अधिकारी करमचारी जास नहीं किसी ने अब सबस्कार निए लड़के विस्तेदारी में आप नुब दूसरे आ या रहता है अपने यहां रहता है अपना घर कोड़के दूसरे यहां रहता है यहां साब बिच्छू भी आते हैं परसान है अब जैतों ना उच्पाथ पानी मसे सब उचे आवत है वह बदो साब बिच्छो आते इसका जान का भी खत्रा है यहां पर रात में बहुत दिक्कत हो रही है साब बिच्छो आ रहे हैं एक किरावी फिटार भी आ रहे हैं हमारे यहां है रात में रहे हैं रहे हैं काई की पानी भर गया है सब लगा और सभी उच्छ है घर में पहल रहे हैं देखिए माता जी क्या कहना बताई है माजी क्या कह रही है आप जी जी खाने को भी नहीं तो फसिल भरबाद घर दुआर सब तबाह हो चुका है यहां अभी तक कोई करमचारी भी नहीं सरकारी अधिकारी भी यहां तक नहीं पहुंचे कि इन लोग को मतलब कुछ सुदा मुईया कराया जा, इनको कुछ रहात पहुंचा यहां तक कोई अधिकारी अभी तक पहुंचा नहीं, यह देखिए, सड़क पर भी पानी पूरा भरा हुआ है यह देखिए, गल्ला भरा हुआ इस घर के अंदर लेकिन सारा भीग गया है, हम आपको दिखा रहे हैं कि जन जीवन किसी साफ से अस्त बेस्त हो चुका है, शैकड़ो परिवार जो है अपना घर छोड़ कर बाहर दूसरे के घर में रिष्टेदार के नातबात गया रहते हैं, जो उनका सारा खाने पीने का सामान है, या सुबधा जनक जो भी सामान सारा पानी के अंदर आ चुक साफ भी जा रहे हैं, यहां लोगों को खाने के जो है, दाना के लिए तरस रहे हैं, अभी तक यहां कोई अधिकारी करमचारी नहीं पहुंचा है, दोस्तों मैं आपको कुछ एक धागरा नदी का परकोब जो है, जलस्तर इतना ज्यादा बढ़ चुका है, मैं दिखाने जा रहा हूँ, अमबेटकर में गरके, टांडा तासील और अलाप पूरतासील के बीचों बीच मैं खड़ा हूँ, एक तरफ अलाप पूरतासील आती है, दूसरी तरफ जो हो टांडा तासील आती है, आप देख सकते हैं, कि यहां जलस्तर जो कभी नहीं आया, कि लगबग 20-25 साल में इतनी जादा बाड कभी नहीं आई, मैं आपको दिखाना ये चाहे रहा हूँ, कि आप अपने कैमरामन से दिखवाना चाहे हूँ, कि जो जलस्तर बढ़ा हुआ है, देख लीजी आपकी सिसाब से पूरे पूरे गाओं, लगबग सैक्डों, हजारों घर की संक्या में जो पानी के परभाव में आ चुके हैं, और यहां आप देख सकते हैं कि नदी का स्तर पल पल बढ़ता ही जा रहा है, खत्रा जो बढ़ता ही जा रहा है, गाओं का गाओं जो है जलस्तर में समा गया है, आप को हम दिखाना चाहे हैं, जलस्तर किसी साथ बढ़ा है, यह देखिए, यहां कभी पूरा एक रोड है ये रोड आज मालूम नहीं पड़ता ही सी उपर से नदी बह रही है आप देख लें कि ये नदी का मतलब कौन सी धारा बहरी कहां नदी का पानी आ चुका है लगभग पचीस सालों में कभी ऐसा नहीं हुआ कि जल अस्तर इतना ज्यादा बढ़ा हो लोगों के यहां के जो लोग है उनका कहना है कि पचीस सालों में कभी तना ज्यादा जो पचीस से तीस सालों के अंदर कभी तनी जबर्दस्त बाढ़ नहीं आई थी इतना ज्यादा जो है जल अस्तर नहीं बढ़ा था आपको हम दिख में घर बने हुए है कि यहां केमरा घुमाई है कि हज़ारों जिन्दगिया जो है दाउं पे लगी हुई है इस बद आप देख रहें जलस्तर का इतना ज्यादा बढ़ना जलस्तर का इतना ज्यादा बढ़ना जो है खत्रे से खाली नहीं है आप देख रहे हैं कि जलस्तर खाली जल एकदम पानी ही पानी नजर आ रहा है जैसा ऐसा मालूम पढ़ रहा है कभी समुन्द्र की तरह दिख रहा कि चारों तरफ जलस्तर यह गाओं खेट सब जगां पानी ही पानी दिखाई पड़ रहा है यहां लोगों को अपने आने जाने के लिए नाय का भी परियोग कर रहे हैं एक घर से दूसरे घर आने जाने के लिए नाय का परियोग कर रहे हैं हम उतनी दूर जा नहीं सकते आपको दिखा नहीं सकते कि जो देख लिजी आप छोटे-छोटे मकान की तरह दिख रहे हैं वो सब पानी के अंदर आ चुके हैं आधे-आधे घर पानी के अंदर डूब चुके हैं ये देखिए आपको कुछ दिखा रहे हैं यहां से प्राइमरी पाट साला एक दिखाई प्रणा वो भी जो है पानी के अंदर डूब चुका है इसे सैला भी कहा जाए सिर्फ पानी ही पानी नजर आ रहा है दोस्तों हमारे साथ बने रहे हम पलपल की अपडेट आपको इसी तरह के से दिखाते रहेंगे में क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा है की आई आई अप इसी गाव के हम से पता करते हैं कि ये बार कब तक अग अब सबस्ते पहले Έom रहा की तना आई थी लेकिन वो भी इतना जादा एक्तूबर में नहीं आई थी पहले आई थी हम यह समझ रहे यह रोड से जितना भी गाउ इसथर पड़ रहा है लग बग जो भी चार है यहार कह सब घर में पानी है है हमारे हमारे यहाँ देखो यहाँ सब पानी जर रहे ह सब पानी के जा रही है हम आपको दिखा रहे हैं कि नदी का जो अस्तर मेधर में कीटना किलो मिटर यहां से लगभग यहां के लोगों को कहना मैं कि तीन किलो मीटर है और तीन किलो मीटर बाद हम आपको दिखा रहे न जा रहा है तीन किलो मीटर तो हम जा ही नहीं सकते नदी के अस्तर तक कि तीन किलोमीटर की बात की बात है जो धारा चल रही इस वक्त यह देख लें आप कहां इसका जलस्तर है तो चाचा समझ रहे कि आप लोग राथ में भी नहीं सोते हूंगा कि अधिकारी का यहां दवड़ा हुआ तक नहीं कोई अधिकारी नहीं आया परधान आपके परधान भी नहीं आया परधान भी नहीं आया आपके परधान भी आप लोग के पास नहीं आया आपके लोग में खोशकबर लेने के लिए यह मकरही दलितबस्ती की बात हम कर रहे हैं जहां बाढ़ की यहाल की घर तक ढूब रहे हैं खेती किसानी तो खराभी हो चुकी यह पूरी बरबाद हो चुकी है और यहां का जो मौजूदा परधान भी इन लोग के पास नहीं आया कि मतलब क्या पोजिशन क्या है क्या नह आपनी कोहते हिए रहे वह हैं कि पॉरा फॉर आज़ा गंगाऊया नकी सिसरे जीवन असृटवेस्ट होता नज़र आ रहा है है और कर का किस अब इस घर के अंदर ना कोई आज आसकता ना process का मिड़ी का मकान कभी भी ढख सकता कभी नहीं सकते है थाइतन ज़्यादा बढ़ गई है पानी का जलओ स्तूर इतना बढ़ गया है कि कभी मकान फैसकता है यह कि शड़क पर पूरा पानी alternus आपके परदान जी आए आपसे कुछ जन परदान ना कोई करम चारी ना सरकारी करम चारी कोई अधिकारी तक भी यहां नहीं पहुंचा है कि इन लोग को रहत किस तरीके से दिलाई जाए या कैसे इनकी मदद की जा या कोई सरकारी करमचारी भी अभी तक नहीं पहुचा